Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे L&T ग्रुप के इस स्टॉक की जो कि अभी सौ रुपये से भी कम में अवेलेबल है। रेडी रहना, बड़ा धमाका यहाँ पे कभी भी हो सकता है। रिस्क कितना है उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। टेक्निकल एनालिसिस सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। और DEMAT account के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी आपको लिंक्स दिए, उन पर क्लिक करके अपना DEMAT account ओपन कीजिए। L&T फाइनेंस होल्डिंग की यहाँ पे बात हो रही है। L&T फाइनेंस होल्डिंग अगर मैं बात करूँ, कल हमने फाइनेंस के एक स्टॉक यानी कि आदित्य बिरला कैपिटल की बात करी, 93 रुपीज का ये शेयर था। आज बढ़िया गैप अप ओपनिंग, साथ के साथ 101 का हाई पॉइंट, परसेंटेज वाइज देखोगे तो जबरदस्त हाई पॉइंट इसने बनाया और बहुत ही बेहतरीन, क्योंकि डे आज से पहले यानी कि कल का जो वॉल्यूम था वो इंप्रेसिव था और ब्रेकआउट हुआ बहुत बढ़िया। लेकिन अभी आपको इस ब्रेकआउट के बाद जो आज थोड़ा सा करेक्शन भी आया है रैली होने के बाद, और वो आगे की अपॉर्चुनिटी और सेट कर रहा है। अब आप कहोगे यार L&T फाइनेंस होल्डिंग की बात हो रही है, कहाँ आप आदित्य बिरला कैपिटल को ले आए? तो मैं आपको यही कहूँगा कि तसल्ली से देखिए, ये कल की डेट का वीडियो है, कल की डेट यानी कि फेब फिफ्टींथ का। अगर आपने अब तक नहीं देखा तो इसको भी देखें। और साथ के साथ L&T ग्रुप के स्टॉक्स की जब, जब बात आती है तो L&T सबसे बड़ा यहाँ पे, और ये प्रमोटर है और बहुत सारे स्टॉक्स यहाँ पे हैं। L&T इन्फोटेक है, उसके अलावा मैं बात करूँ L&T टेक्नोलॉजी सर्विसेज है, माइंडट्री भी L&T की ही कंपनी है। लेकिन अभी हम जिस स्टॉक की बात कर रहे हैं वो है L&T फाइनेंस होल्डिंग, जो कि मात्र 98 रुपीज़ में अवेलेबल है। अब आप देखोगे ये फाइनेंसिंग कंपनी है, ये आप ये मान के चलिए नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, और जो कि बहुत सारी L&T की फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में भी हेल्प करता है। इस स्टॉक की सबसे खास बात यह है, ये छोटा स्टॉक नहीं, ये देखिए 24,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन। अच्छी बात, और मैं अगर इसके बारे में आपको बताऊं तो इसका प्रॉफिट ग्रोथ अगर आप देखो तसल्ली से तो ये देखिए 17% का प्रॉफिट ग्रोथ पिछले तीन साल का एवरेज रेवेन्यू ग्रोथ आप देखिए 19% के आसपास है, और पी रेशियो हर बाईस रुपये पे आपको एक रुपया कमा के दे रहा है। फाइनेंसिंग स्टॉक है तो डेट को इग्नोर साइड रखिए, क्योंकि इसी डेट के ऊपर ही तो इसकी कमाई है। प्रमोटर होल्डिंग 63.6% का, यानी कि L&T की जो हिस्सेदारी इस कंपनी के अंदर है वो है 63% की। ये जरा देखिए L&T इन्फोटेक, L&T लिमिटेड, ये देखिए अब आप 63.65% की होल्डिंग जो है L&T की है। और अगर मैं रिटेल निवेशकों की बात करूं तो आप खुद देख सकते हो यहाँ पे किस तरीके से रिटेल निवेशक, ऑलमोस्ट 6 लाख रिटेल निवेशक यहाँ पे इन्वेस्टेड है, 11% की इनकी हिस्सेदारी यहाँ पे है रिटेल निवेशकों की।
और उससे भी ताजुब की बात यह है कि जो लोग दो लाख से ज़्यादा पैसा लगाते हैं, ऐसे 819 लोग इन्वेस्टेड है जिन्होंने दो लाख से ज़्यादा इस स्टॉक में लगाया हुआ। अब आप कहोगे ऐसा खास क्या है इस स्टॉक में, क्या इसके फंडामेंटल्स अच्छे हैं? पिछला प्रॉफिट और रिवेन्यू की बात अगर मैं करता हूं तो देखिए ये रेवेन्यू मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं। 2010 में जो सेल्स का डाटा हमारे पास है वो 1400 करोड़ का था और 2020 में वो 14,000 करोड़, यानी कि सीधे सीधे 10 गुना ये रेवेन्यू यहाँ से लेके यहाँ तक बढ़ता है। अब आप कहोगे हाँ तो फिलहाल शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत डाउन जा सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से वो बाकी एंट्री एग्जिट तो हम जो है वो टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे करेंगे। बट जरा देखिए ये नंबर्स क्या आपको अच्छा नहीं लगा? 1400 करोड़ से 14,000 करोड़ विद इन 10 ईयर्स, और प्रॉफिटेबिलिटी आप देख सकते हो 260 करोड़, 400 करोड़ और आज की डेट में 2000 करोड़ के पास तक चली गई थी। अब फाइनेंसिंग स्टॉक्स इस कोरोना के टाइम पे थोड़ा सा काम कम हुआ तो इनका भी यहाँ पे झटका जरूर लगाया है, वो पिछले कुछ क्वार्टर्स में आपको देखने को मिला, चीज़ें रिवाइव होती हुई आपको देखने को मिली। ज़रा देखते हैं अब टेक्निकल एनालिसिस पे। अभी इस स्टॉक को आपके सामने लाने का मकसद क्या है। लास्ट टाइम पे अगर मैं इस स्टॉक को देखूं, जो लो पॉइंट इसका था 2016 में वो लो पॉइंट और इस बार का लो पॉइंट जो मार्च में बना है वो ऑलमोस्ट सिमिलर लो पॉइंट है। देखिए ऑल टाइम ये लो का जो पॉइंट है और इससे पहले भी तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये एरिया स्टॉक के लिए था फोर्टीज की जो रेंज, उसके बाद ये रेंज पार होती है। सबसे अच्छी बात आप इस स्टॉक में देखोगे, इसमें एक बहुत बड़ी लर्निंग मैं आपको दिखाने वाला हूँ। देखिए 2018 मिड कैप और स्मॉल कैप में बुरी तरीके से गिरावट। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है वो अगर देखेंगे ये मंथली चार्ट है और हर स्टॉक में मैं आपको जो इंपॉर्टेंट पार्ट बताता हूँ वो टेक्निकल एनालिसिस पे एक रिटेल इन्वेस्टर को हमेशा कहता हूँ कि इसके ऊपर फोकस रखिए, ये आपके लिए बहुत बड़ा हथियार है। ये 200 का हाई देखिए, उसके बाद गिरा और उसके बाद ये क्या है लोअर हाई, जरा समझिए इस चीज को। उसके बाद फिर नीचे गिरा, ये क्या बना आपका लोअर लो। उसके बाद फिर आया देखिए, फिर क्या बना आपके पास और लोअर लो लोअर हाई, तो सीरीज चलती रही लोअर लो लोअर हाई की, और ये आ गया अपने ऑल टाइम लो के पास। अब चीज़ें बदलती हुई आपको दिख रही होंगी, लेकिन अभी मंथली में स्टिल ये अब आप कहोगे भाई ये तो पुराने हाई को इसने पार ही नहीं किया। तो चलते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे समझते हैं। अब आप सोचोगे यार ये 120 का लेवल पार हो जाए तो कितना मजा आ जाए, फिर तो ये मंथली के बेसिस पे भी रेडी हो जाएगा। तो आपको हमेशा जब भी स्टॉक को देखना है, इसीलिए अपने गोल को पहचानो, उसके बाद आपको बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटीज दिखती रहेंगी। 200 सिंपल मूविंग एवरेज की लाइन के बारे में मैं एक बात कहता हूं और हमेशा कहता हूं, क्यों? क्योंकि देखिए ये 200 की लाइन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब तक प्राइस से इसके ऊपर रहता है तब तक ये सपोर्ट का काम करती है, लेकिन एक बार प्राइस इससे नीचे गिरने लग जाए तो फिर ये क्या काम करती है, रेजिस्टेंस का। आप देख सकते हो यहाँ पे ये एक और लर्निंग पॉइंट है।
ये छोटे-छोटे लर्निंग पॉइंट्स हर वीडियो में आपको अलग-अलग तरीके से मिलते हैं, लेकिन जैसे बुलिश क्रॉस के बाद की करेक्शन 200 सिंपल मूविंग एवरेज का, और अगर आपको पूरे स्ट्रक्चर्ड वे में ये देखने हैं, सीखने हैं, तो फिर आप मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन मैं आपको यही कहूँगा कि वो 59 रुपीज़ जो ऐड कर रखे हैं ना सीरियसनेस के लिए, और अगर आपको सीखना है तभी ज्वाइन करें, अदरवाइज रेगुलर वीडियोज़ में तो मैं आपको बता ही देता हूँ। देखिए, लेकिन यह कि हाँ, वहाँ पर पूरा स्ट्रक्चर्ड वे में आपको बता रखा है। देखिए, अब ये वापस यहाँ तक गया 200 की लाइन तक, बुलिश क्रॉस नहीं बना था। 2018 की गिरावट के बाद फर्स्ट टाइम वीकली पे बुलिश क्रॉस बना, that is a big achievement मैं कहूंगा। बट क्या ये बिग अचीवमेंट इस 120 के लेवल को पार कर पाएगी? अगर इसने इस 120 के लेवल को पार कर दिया तो समझिए एक नई रैली आपके सामने आएगी। बट फिलहाल की अपॉर्चुनिटी क्या 120 के टारगेट तक पहुंचेगा? तो यहां से लेके अगर 120 के टारगेट के पास हम जाते हैं तो ऑलरेडी आपका 20% का जंप होता है, और ये स्टॉक जो है वीकली स्विंग के लिए तैयार ऑलरेडी हो चुका है। स्टॉप लॉस आपके पास अवेलेबल है, बट क्या ये वीकली स्विंग यहाँ पे पार हो पाएगी, तैयार हो पाएगी? और कितना टारगेट? 20%। जब आप छोटे टाइम फ्रेम वाइज जाते हो ना और आपको कुछ हफ्तों के अंदर या एक आध महीने के अंदर 20% 25% का रिटर्न मिल जाता है, आप खुद सोचिए क्या ये कम है? बहुत सारे लोग सोचते हैं कि बहुत जल्दी टाइम पे उनका पैसा डबल हो जाए, ट्रिपल हो जाए, लेकिन मैं आपको एक बात कहूँगा, अगर आपको मार्केट में लंबे टाइम तक बना रहना है ना तो अपनी स्ट्रेटजीज, अपनी कोर स्ट्रेंथ को पहचानो। आप किस चीज़ में, सपोज आप नौकरी करने वाले, जॉब करने वाले लोग हो, तो आपके लिए इंट्राडे बहुत रिस्की एरिया, उसको अवॉइड कीजिए, वो आपके काम का नहीं है। और छोटे टाइम फ्रेम वाइज 15 मिनट और आवरली, वो भी आपके काम का नहीं है। तो आपके काम का क्या आता है? वीकली स्विंग। अगर आप नौकरी करने वाले लोग हो तो आपके सबसे परफेक्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी होती है आपके लिए वीकली स्विंग, क्योंकि सैटरडे संडे वीकेंड्स में आप कर सकते हो एक्सरसाइज और अपने एनालिसिस, और उसके बेस पे आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। समझ लो। अब आप कहोगे हाँ ये तो, और वीकली स्विंग्स में कुछ वीक्स में आपको 15 20 10% का रिटर्न ईजिली आपको मिल जाता है। तो सोचिए कोई गलत है 15 20 10% का रिटर्न, और विद मिनिमम रिस्क एरिया, क्योंकि रिस्क तो हमेशा Stock Market में आप एक रुपये भी लगाते हो तो उसमें भी रिस्क है। तो सोचिए ये वीकली स्विंग, हमने बहुत सारी वीकली स्विंग्स के बारे में बात करी, और मैं आपको यही कहूँगा वीकली स्विंग और या फिर डेली स्विंग अगर आप जो है जॉब करने वाले लोग हो तो। अब इसको देखिए, अब डेली टाइम फ्रेम पे मैं आपको लेके चलता हूँ। डेली टाइम फ्रेम पे हमेशा देखिए बुलिश क्रॉस बना, पहली करेक्शन आई, कितनी बढ़िया अपॉर्चुनिटी थी। ये अपॉर्चुनिटीज आपके सामने आती रही। फिर से अगर आप इसको देखो, उस वीकली स्विंग के लिए अगर इसको देखो तो आपके पास आप कहोगे wow, this is higher low and it formed higher high now, now we are about to break out this high level and we got a correction.
at the breakout level. सोचिए जरा यहाँ पे क्या है, ऑलरेडी ट्रेंड चेंज हो रहा है। तो आप कहोगे अगर मुझे कल एंट्री करनी है, अब पास्ट का तो जो हो गया उसको तो आप पकड़ नहीं सकते, वो तो गया काम से। फ्राइडे के वॉल्यूम के बाद मंडे को आज को सेलिंग भी देखने को मिली है। हाँ, अगर मुझे कल एंट्री करनी है तो मैं देखूंगा क्या मेरा ये हाई लेवल रिजॉल्व हुआ कि नहीं हुआ, यानी कि हंड्रेड पॉइंट समथिंग का ये लेवल होगा, सौ एक सौ एक के आसपास का ये लेवल होगा। अगर ये रिजॉल्व होता है तो डेली पे आपको ऐसी सिचुएशन देखने को मिलेगी। या फिर अगर कुछ दिन जैसे मार्केट अभी पीक पे है या कुछ दिन छोटा सा कंसोलिडेशन आपको देखने को मिलेगा, तो मार्केट पीक पे है तो इसका मतलब ये नहीं आप खरीद नहीं सकते। स्टॉक स्पेसिफिक हो जाइए, स्टॉक स्पेसिफिक जहाँ पे अपॉर्चुनिटीज है वहीं पे, और जहाँ पे मूविंग एवरेज से ज़्यादा दूरी है उनको अवॉइड करें, क्योंकि वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग होगी तो वो नीचे आएंगे, मूविंग एवरेजेस के पास आने की कोशिश करेंगे। तो ये स्टॉक रेडी हो रहा है। अब आप कहोगे स्टॉप लॉस क्या होगा मेरा, तो भाई जो अभी ये कंसोलिडेशन चल रहा है, जो करेक्शन चल रहा है, जैसे ये रिजॉल्व होगी इस तरीके से ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। अब आपको क्या यार ये तो बहुत ही कम तीन चार रुपये का स्टॉप लॉस होगा, और अगर एक सौ बीस तक चला जाता तो सीधे ट्वेंटी परसेंट का गेन विद मिनिमम रिस्क। तो यही इंपॉर्टेंट पार्ट है रिस्क मैनेजमेंट को हमेशा। आप देखिए एज अ रिटेल इन्वेस्टर, बहुत लोग रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे प्रायोरिटी नहीं देते रिस्क मैनेजमेंट की, लेकिन मैं आपको हमेशा कहूँगा stock market investment are subject to market risk, always give priority to the risk management part. And video को आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.